जय हिंद। Abhyasonlinclass के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं प्री डीएलएड प्री बीएड प्रवेश परीक्षा एग्जाम प्रिपरेशन रिज़निंग का हमारा टॉपिक चल रहा है, पार्ट नंबर सेवन है, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है दोस्तों चित्र का अगला क्रम ज्ञात करना। आप देख रहे हो नीचे चित्र आपको देखने को मिल रहा होगा, लगातार तीन चित्र आपको देखने को मिल रहा होगा और चौथा जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है वो है दोस्तों ब्लैंक अर्थात क्वेश्चन मार्क। उस ब्लैंक जगह में कौन सा चित्र आएगा हमको नीचे चार ऑप्शन देख करके बताना रहेगा, ठीक है। तो इसी का हम प्रिपरेशन करने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन मैं बताने वाला हूँ पूरी की पूरे दोस्तों vyapam के हिसाब से प्री डीएलएड प्री बीएड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको ज़रूर पता होगा चित्रों के मिलान से संबंधित बहुत सारे प्रकार के अर्थात 10 प्रकार के आपको जो है चित्र से संबंधित क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, जिसमें हमने पहला प्रकार जो देखा था दोस्तों आकृति पूर्ण करना अर्थात जो है लुप्त जो भाग है उसको ज्ञात करने के लिए, ठीक है। जिसमें क्या होता था, ये जो तीन भाग हमको देखने को मिलता था, चौथा भाग जो है लुप्त रहता था। तो नीचे चार ऑप्शन देख करके हमको पुट करना है कि इनमें से जो कौन सा जो ऑप्शन है वो यहाँ पास जा करके फिट होगा, ठीक है। तो इसका हम लोग देख चुके हैं, प्रिपरेशन कर चुके हैं। अगर आप नहीं देखे हो तो दोस्तों मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि लगातार जो है हम लोग रिज़निंग का टॉपिक लेकर के चल रहे हैं, पार्ट नंबर सेवन है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो हमारा आज का जो अगला टॉपिक है दोस्तों वो है क्रम को बढ़ाना, ठीक है। तो जैसे देख सकते हो आप नीचे चित्र दिए गए हैं जिसमें प्रत्येक प्रश्न में कुछ आकृतियां बनी हुई है। ये आकृतियां एक निश्चित क्रम में है। उत्तर आकृतियों में ऐसी आकृति का चयन करना है जो इस श्रृंखला को जारी रखता हो, ठीक है। तो सबसे पहले हमको ये समझना होगा दोस्तों कि जो है पिक्चर जो इसमें जो चल रहा है वो कौन से क्रम में चल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें तो ये देखिए पहला जो इसमें चित्र है उसमें तीन त्रिभुज है, उसके बीच में क्या है, गोला है। अगला क्रम देखें तो क्या हो जाएगा, तीन त्रिभुज के बाद चार भुजा हो गया और गोला आ गया। अगला क्रम देखें दोस्तों तो इसमें क्या हो जाएगा, पांच भुजा हो गया और बीच में क्या हो गया, गोला आ गया। तो अगला जो हमारा जो चित्र बनेगा वो दोस्तों यहाँ पास तीन आया, यहाँ पास चार, यहाँ पास पाँच। तो अगला वाला जो क्रम रहेगा उसमें कितना भुजा रहेगा, छः भुजा रहेगा और बीच में क्या हो जाएगा, गोला आ जाएगा। तो हमारे क्या हो जाएगा, ये इस तरीके से छः भुजा बना देंगे और बीच में क्या लगा देंगे, गोला लगा देंगे। तो इस तरीके का चित्र हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस तरीके का प्रश्न दोस्तों जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से बिना किसी प्रॉब्लम के चुटकियों में सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और जो स्टूडेंट नए हैं बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए। चलिए दोस्तों देखते हैं। अब देखिए इसमें क्या हुआ है कि एक लाइन है, ऊपर में दो बॉल्स हैं, उसके बाद क्या हो गया दोस्तों, ऊपर में क्या हो जाएगा, फिर से दो लाइन आ गया और नीचे में तीन जो गेंदें हैं, आ, मतलब आ, गोला है वो आ गया। और अगला जो है उसमें दोस्तों नीचे में दो लाइन आ गया और ऊपर में क्या हो गया, एक लाइन हो गया। उसके बदले दोस्तों बीच में कितना जो वृत्त है वो चार आ गया, ठीक है। तो अगर हम लोग क्रम देखें तो आगने वाला जो क्रम है उसमें क्या होगा, तो सबसे पहले यहाँ पास दो वृत्त है, यहाँ पास तीन वृत्त है, यहाँ पास चार वृत्त है, तो आने वाला अगला क्रम है उसमें कितना वृत्त होगा दोस्तों, पाँच वृत्त होगा, पाँच वृत्त होगा ना। तो पाँच वृत्त हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, एक दो तीन चार पाँच, इसमें पाँच है, एक दो तीन चार, इसमें भी चार है, मतलब ये तो नहीं होगा, एक दो तीन इसमें ये भी नहीं होगा, ये एक दो तीन इसमें भी नहीं होगा, तो बचा क्या चार वाला, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए इज़ क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कितना सिंपल सा चुट, चुटकियों में यह सॉल्व हो गया। देखने से भले आपको कठिन लग रहा होगा, है ना, लेकिन चुटकियों में सॉल्व हो गया। थोड़ा सा ध्यान रख के बनाओगे तो आपको जो है बहुत ही आसानी से ये बन जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी उसी प्रकार का ही है, जिसमें देखिए सबसे पहला बॉक्स में दिया है दोस्तों आयत बना हुआ है, है उसमें के बीच में गोला है और नीचे में कितनी डंडियाँ निकली हुई है, चार डंडियाँ निकली हुई है, ठीक है। अगला जो क्रम है उसमें देख सकते हो आप जो है डंड बॉक्स जो है दो हो गया, एक हो गया है, लेकिन उसमें गोला की संख्या कितना हो गया, दो हो गया है, और नीचे डंडियों की संख्या क्या हो गया है, एक कम हो चुका है, ठीक है, एक कम हो चुका है। और इधर गो दोस्तों गोलों की संख्या तीन हो चुका है, तो अगला वाला जो क्रम होगा उसमें कितना होगा, गोलों की संख्या चार हो जाएगा। तो अगर इसमें पहला ऑप्शन में देखें तो इसमें तीन है, इसमें तो ये नहीं होगा हमारा ऑप्शन। तो ऑप्शन नंबर बी में देखें दोस्तों तो इसमें चार है, तो ये हो सकता है। ऑप्शन नंबर सी में भी चार है, ऑप्शन नंबर डी में भी चार है। अगर हम लोग देखें दोस्तों नीचे में जो है लाइन खींचे हुई संख्या, तो यहाँ पास चार है, यहाँ पास तीन है, यहाँ पास दो है, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, एक होना चाहिए। तो एक वाला नीचे वाला हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है दोस्तों, यहाँ पास अगर बी ऑप्शन को देखें तो इसमें तीन है, इसमें देखें दोस्तों इसमें चार है, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, option number D, option number D is क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अगर आपने जो है ऑप्शन नंबर डी को करेक्ट मेरे बताने से पहले दिया था तो दोस्तों आप वेरी गुड, अच्छा देख रहे हो, अच्छा है, क्योंकि आपके चित्रों को देख करके ही आप क्या करना है आपको समझना है, ठीक है। और दोस्तों मेरे बताने से पहले अगर आपको आंसर पता चल जाता है, आप सजेस्ट कर सकते हो दोस्तों, जो आप सही आंसर तो बिल्कुल कमेंट करके नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर जवाब दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों Abhyasonlinclass आपके लिए लाया है टेस्ट सीरीज़, जिसमें इस टेस्ट सीरीज़ में मात्र दोस्तों आपको सत्तर रुपये में ग्यारह टेस्ट दिलाने को मिलेगा, जिसमें आपका pre DElEd pre BEd test series के नाम से मिलेगा, जिसमें सारा प्रिपरेशन आपका हो जाएगा। इसमें फ़ायदा क्या है दोस्तों कि इतने इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं, जितना भी क्वेश्चन सेलेक्टेड किया गया है सभी के सभी दोस्तों vyapam के तर्ज पर तैयार करके बनाया गया है। और दूसरा फ़ायदा ये है कि दोस्तों आप अपना जो है लेवल जांच सकते हैं कि आपका प्रिपरेशन कितना हुआ है, और पूरी तरीके से दोस्तों इसमें यह एग्ज़ाम जो है पूरी तरीके से ऋणात्मक नहीं होगा, तो आपको आसानी से जो है दोस्तों समझ सकते हो, जिसमें आपको शिक्षण अभिरुचि, मानसिक योग्यता, हिंदी, अंग्रेजी इस और सामान्य ज्ञान, इन सभी का दोस्तों आपको डबल डबल प्रैक्टिस सेट मिलने वाला है। इस तरीके दोस्तों आपको ग्यारह जो है प्रैक्टिस सेट मिलेगा और इसका जो है रजिस्ट्रेशन भी ओपन हो चुका है, जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन करवाइए और दोस्तों इस टेस्ट का फ़ायदा लीजिए। तो ये रजिस्ट्रेशन आपको क्या कर किस तरीके से करना है, आपको मात्र सत्तर तेईस निन्यानवे चौबीस चौरासी इस नंबर पर जो है दोस्तों सत्तर रुपये का UPI पेमेंट करना होगा। चाहे आप फ़ोन पे कर सकते हैं, पेटीएम कर सकते हैं, गूगल पे कर सकते हैं, कोई भी भीम UPI कर सकते हैं, ठीक है। और पेमेंट सक्सेसफुल होने के पश्चात दोस्तों इसी नंबर पर आपको क्या करना है, व्हाट्सअप कर देना है। तो व्हाट्सअप जैसे ही स्क्रीनशॉट भेज करके आप व्हाट्सअप करेंगे, सारा टेस्ट का लिंक जो है आपको उसी व्हाट्सअप नंबर पर सेंड कर दिया जाएगा। आप जो है सारे टेस्ट को अपने मन के हिसाब से स्टार्ट कर सकते हैं और एक टेस्ट को दोस्तों आप तीन बार जो है टेस्ट दिला सकते हैं और जो है टाइम ड्यूरेशन एक घंटे के अंदर जो है आप उसमें सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत सारे स्टूडेंट इसको ले चुके हैं और आप भी दोस्तों पीछे ना रहें गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन के लिए, ठीक है। तो आप दोस्तों इसको ज़रूर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है आपके लिए। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है अठारह। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों चित्र किस तरीके से देखने को मिल रहा है, सिर्फ एरो एरो दिया हुआ है। तो यहाँ पर एरो का निशान किधर जा रहा है, इधर जा रहा है। अगला क्रम में कहाँ गया, नीचे आ गया। नीचे से क्या हो गया दोस्तों, ये किधर जा रहा है, लेफ्ट की ओर जा रहा है। तो अगला जो क्रम होगा दोस्तों उसमें कि कहाँ जाएगा, ये ऊपर की ओर जाएगा, सिंपल सा है। और इस तरीके का हमको कहाँ पास देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है, जहाँ पास एरो का निशान किधर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो ये भी यही समझना है कि ये कौन सा दिशा में जा रहा है दोस्तों, लेफ्ट में दिशा में है जो ऊपर की ओर जा रहा है। तो राइट दिशा में भी रह सकता था जो ऊपर की ओर जा रहा है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। जो कहाँ पास रहेगा दोस्तों, जो राइट लेफ्ट साइड रहेगा और ऊपर की दिशा में रहेगा वही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, option number A is a correct answer, option number B C D पूरी तरीके से क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है उन्नीसवां। इसमें हमको समझना होगा दोस्तों कि इसमें देखिए, इसमें एक बॉक्स की संख्या बढ़ चुकी है। जितना भी हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे उसमें चार बॉक्स देखने को मिल रहा था, इसमें पांच बॉक्स देखने को मिल रहा है, एक दो तीन चार और पांचवा जो बॉक्स है उस पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमको देखना होगा ये जो एक डंडी है, पहले तो आप तीर को भी देख सकते हो या फिर गोला को देख सकते हो, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम तीर को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए हमारे पास ये जो है कुल मिलाकर के कितने हिस्से में देखने को मिल रहा है, एक, उसके बाद कहाँ जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है, उसके बाद ये दोस्तों ये यहाँ आ गया, उसके बाद आपको देखने को मिल रहा है क्रम यहाँ पास, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पास अगर हम लोग देखें, मतलब यहाँ पास थोड़ा सा ये होना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, उसी तरीके से अगर गोला को देखो तो ये पहले था, ये इधर आ गया, उसके बाद क्या हो, ये यहाँ गया, फिर यहाँ आ गया, मतलब अगला जो क्रम होगा वो उसमें किसमें देखने को मिलेगा दोस्तों, इधर जा करके ये गोला इस तरीके का देखने को मिलेगा। तो इस तरीके का हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए में नहीं है और ऑप्शन नंबर सी में भी नहीं है, बचा क्या हमारे पास बी और डी, ठीक है। तो बी और डी के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों बी, क्योंकि हमको पता है कि एरो का निशान है दोस्तों वो कौन सा क्रम में आ जाएगा, अगला क्रम जो है नीचे आएगा तिरछा में, ना कि सीधा सीधा, क्योंकि ऑप्शन नंबर डी में जो त्रिभुज दिया है वो कहाँ तीर का निशान वो पूरा का पूरा सीधा है, जबकि ऑप्शन नंबर बी में तिरछा हो जाएगा, ठीक है।
तिरछा दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो रहा है, हो जाएगा हमारे लिए सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा केयरफुल ध्यान देना होगा आपको, ठीक है। कुल मिला सभी में क्या दिया है, क्रॉस क्रॉस दिया है, उसके बाद जो है सिम्बॉल्स चेंज हो रहे हैं। तो देखिए यहाँ पास जो है बराबर था वो दोस्तों कहाँ गया है, यहाँ पास आ गया है, देखिए यहाँ पास, ठीक है, यहाँ पास आ गया। उसके बाद दोस्तों ये उठ करके फिर ऊपर आ गया, देखिए यहाँ पास। और अगला जो क्रम होगा दोस्तों वो कहाँ आ जाएगा, ऊपर से उठ करके साइड में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पास क्या हो जाएगा दोस्तों, इक्वल हो जाएगा, मतलब कौन सी दिशा में आया, इधर वाला। देखिए ऑप्शन नंबर डी में हमको देखने को मिल रहा है। उसी तरीके से अगर प्लस को देखें दोस्तों तो प्लस के लिए क्या हो जाएगा, ये प्लस जो है उठ करके कहाँ गया, ये साइड में आ गया, देख सकते हो यहाँ पास आ गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पास से उठ करके नीचे में आ जाएगा, देखिए यहाँ पास नीचे में आ गया। तो अगला जो क्रम है वो नीचे से उठ करके कहाँ जाएगा, यहाँ पास आ जाएगा, मतलब इस जगह पर आ जाएगा। ये जो है पूरी तरीके से एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है, तो यहाँ पास प्लस आ जाएगा और यहाँ पास इक्वल हो जाएगा। तो हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी में देखने, सॉरी डी में देखने को मिल रहा है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से ज़रूर सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल सा है, आपको कमेंट करके जवाब देना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि आपके प्रिपरेशन जितना आप करोगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आपके लिए बेहतर होगा। चलिए देखते हैं next question, question number twenty one। देखिए यहाँ पास एक त्रिभुज अर्थात फ्लैग है, तो यहाँ पर देख सकते हो ये पहले इस तरीके से था, बराबर है, तो हल्का सा कॉर्नर में उठा, उसके बाद पूरा सीधा हो गया, उसके बाद हल्का सा फिर झुका, फिर क्या हो जाएगा अगला क्रम में इस तरीके से आ जाएगा। और जिसमें इसकी झंडी की दिशा आपको ध्यान रखना है। एक बार में क्या हुआ दोस्तों, नीचे आया, एक बार में ऊपर आया, ठीक है, एक बार में राइट साइड में आया, एक बार क्या हो जाएगा लेफ्ट साइड में आएगा, तो एक बार क्या हो जाएगा दोस्तों ये ऊपर की दिशा में आएगा, ठीक है। तो कौन सा आएगा दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर हमको देखने को मिल रहा है इस तरीके का, जिसमें क्या हो जाएगा हमको देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर सी में, देख सकते हो ऑप्शन नंबर सी, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन तो आप डेफिनेटली बना लेते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल है। देखिए यहाँ पर त्रिभुज की संख्या को आपको देखना है, एक त्रिभुज इधर जा रहा है और उसके बाद एक त्रिभुज इधर जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पास देख रहे हो, अब अगला जो इसमें बॉक्स में जो दिया है त्रिभुज, उसमें एक त्रिभुज बढ़ गया है, जिसमें काल क्या हो गया है, नीचे में एक एक्स्ट्रा लग गया है। और चौथा जो तीसरा में जो दिया है वो उसमें एक चौथा तीरा और आ गया है जिसका दिशा बदल गया है, ठीक है, विपरीत दिशा में लग गया है। तो और एक और त्रिभुज आ जाएगा अगला में, तो उसमें क्या हो जाएगा, उसका दिशा इधर हो जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ तक तो दोस्तों दो है, यहाँ तीन है, यहाँ चार है, तो आने वाला जो बॉक्स है उसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। तो पाँच ऐसे कौन कौन से पहले गिन देते हैं, एक दो तीन चार, इसमें तो चार है तो ये नहीं होगा, एक दो तीन चार ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा, एक दो तीन चार पाँच ऑप्शन नंबर सी हो सकता है, ऑप्शन नंबर डी में देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो ये भी हो सकता है। लेकिन अगर हम लोग देखें तो सभी में त्रिभुज सबसे ऊपर वाला जो है इधर इस दिशा में है और नीचे वाला भी कौन से दिशा में आएगा, इस दिशा में आएगा, ठीक है। तो अगर इसमें क्या हो रहा है, ऑप्शन नंबर डी में तो इधर आ रहा है, मतलब ये नहीं होगा।
दो बचा क्या, ऑप्शन नंबर सी। तो option number C is the correct answer, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी में गोल लगाइए और नेक्स्ट क्वेश्चन में चले जाइए, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बनाना है ये वाला क्वेश्चन। तो देखिए मेरे बताने से पहले दोस्तों आपको समझना होगा और उसके बाद ही आपको जो है फटाक से कमेंट बकर बक करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। इसमें दोस्तों पाँच गोला, सॉरी छः और बीच में एक करके सात, ठीक है, सात गोला देखने को मिल रहा है। और उसके बाद दोस्तों आपको जो है क्रम में देखिए क्रॉस देखने को मिल रहा है छः का, उसके बाद त्रिभुज देखने को मिल रहा है पाँच का, उसके बाद दोस्तों गोला देखने को मिल रहा है चार का। और तो हमारे पास जो अगला जो क्रम आएगा उसके लिए क्या रहेगा दोस्तों, तीन का पेयर होना चाहिए। पहले में कितना आया, सात छः पाँच चार, तो यहाँ पास क्या आएगा तीन। तो तीन चीज़ हमको क्या देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए में तो हमको चार गोला देखने को मिल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री में हमको थ्री स्टार देखने को मिल रहा है, तो स्टार हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी में देखें तो इसमें दो बॉक्स अलग अलग देखने को मिल रहा है, तो ये नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी में देखें तो सिर्फ दो है, तो ये क्या हो जाएगा, ये अगला क्रम हो जाएगा इसका, ठीक है। तो ये हम लोग देख सकते हैं, लेकिन क्या हो जाएगा, हमको यहाँ पर तीन वाला कंटेंट चाहिए जिसमें क्या हो कोई भी चीज़ जो है तीन बार हो। तो अब स्टार वाला हमको देखने को मिल रहा है तीन, तो ऑप्शन नंबर बी इज़ क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल सा है। देखिए एक वर्ग है, वर्ग को क्रॉस करके काटा गया है। अगला जो क्रम है उसमें क्या हो गया, उस वर्ग को एक साइड्स का जो डंडी है उसको हटा दिया गया है। उसके बाद दोस्तों, उसके बाद देखिए अगला जो क्रम है उसमें ऊपर का जो हिस्सा है उसको हटा दिया गया है और उसके बाद दोस्तों अगर फिर देखें तो नीचे का हिस्सा हटा दिया गया है, ठीक है। तो अगला ऐसा क्रम क्या होगा जिसमें से ये जो है दोस्तों अगर हम लोग देखें तो उसमें कौन सा इमेज बनेगा। अगर इसमें देखें दोस्तों तो पहले डंडियों को कम करते जाइए, ठीक है। अगर इसमें कुल डंडियों की संख्या अगर मैं देखूँ तो क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच और ये क्या हो जाएगा छः, छः डंडियाँ हैं। इसमें छः डंडी हो गया और इसमें कितना डंडी हो गया, पाँच डंडी हो गया। इसमें कितना हो गया दोस्तों, चार डंडी हो गया, ठीक है। इसमें कितना डंडी हो गया, तीन हो गया। तो आने वाला जो क्रम है उसमें कितनी डंडियाँ रहेगी, दो डंडियाँ रहेगी, ठीक है। तो दो डंडियाँ वाला जो ऑप्शन हमको किसमें किसमें देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर सी तो नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। तो अगर हम लोग को पहचानना होगा दोस्तों कि ऑप्शन नंबर ए सही है कि बी सही है, तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमको ये चीज़ समझना होगा कि इसमें जो क्रम है वो किस तरीके से जो है डंडियाँ गायब हो रही है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों पूरा था, अगले जो क्रम में बीच का गायब हुआ, उसके बाद क्या हुआ दोस्तों साइड का गायब हुआ, उसके बाद फिर इधर के एक साइड का गायब हुआ, तो उसके बाद दोस्तों क्रम में जो है जो दोस्तों आपको एक साइड का गायब हो जाएगा, ये वाला हिस्सा जो है गायब हो जाएगा, तो बचेगा क्या हमारे पास सिर्फ ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो option number A is क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपको क्रम से देखने को मिल रहा होगा। तो सिंपल सा है, यहाँ पर देखिए पहले एक डंडी था, उसके बाद क्या हो जाएगा ऊपर में एक डॉट है, उसके बाद क्या हो जाएगा, उसको घेर दिया गया है और क्या बन गया गया है दोस्तों, एक फिर डॉट है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, उसी का अगर हम लोग देखें तो दो डॉट हो गया और दो डॉट होने के बाद क्या हो जाएगा, पूरा एक त्रिभुज का शेप ले लिया है, ठीक है। तो अगला क्रम क्या हो जाएगा, थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो सकता है आपको, लेकिन इसमें क्या होगा दोस्तों, इसमें जो है पहले एक था फिर दो हो गया, ठीक है, मतलब दो ऐसे चीज़ हैं जिसमें क्या हो गया, डबल डॉट है, फिर आने वाला जो अगला क्रम है उसमें फिर डबल डबल डॉट है, तो आने वाला जो क्रम रहेगा दोस्तों त्रिभुज का रहेगा, जिसमें कितने डॉट होंगे, तीन डॉट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो तीन डॉट वाला कौन सा कौन सा है दोस्तों, तो हमारे पास तो पहला भी नहीं है दूसरा भी नहीं है, तो सी और डी हो सकता है, लेकिन हमारा जो क्रम किस में चल रहा है, त्रिभुज में चल रहा है, तो आयत वाला होगा क्या, नहीं होगा, तो बचा क्या हमारे पास सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर डी। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से ज़रूर सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है छब्बीस। उसके बाद दोस्तों बहुत से डिफरेंट टाइप के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, सभी का हम लोग दोस्तों देखने वाले हैं। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरीके से बनेगा, देखिए यहाँ पास इसका संबंध इससे है तो उसी प्रकार इसका संबंध इससे किस तरीके से होगा हमको ये बताना है। इसी प्रकार के सारे क्वेश्चन जो है हमको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। फिलहाल आप इसका कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क के लिए है। देखिए नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में जो आरेख हैं उसके दो जोड़े बन रहे हैं, आपका ये वाला एक जोड़ा बनेगा और ये जोड़ा बनेगा, ठीक है। तो उसमें से एक जोड़ा है दिया हुआ है जिसे विशेष क्रम के अनुसार बनाया गया है तथा उसी तरह दूसरे जोड़ों को भी पूरा करना है। उत्तर आकृति में अपना उत्तर पहचानना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पास देख सकते हो आप, हमारे पास दो जोड़े बन रहे हैं, एक ये वाला है और ये वाला नहीं है ना, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इसके बराबर में है और इसके लिए ये जोड़ा बनेगा यहाँ पास। तो यहाँ पास इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, ये आएगा, ये या फिर ये या फिर ये। तो कमेंट करके मुझे बताना है दोस्तों कि इसमें जो है कौन सा जो है राइट आंसर आएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर छब्बीस डालिए और कौन सा राइट आंसर हो जाएगा मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। इधर दोस्तों एक दिया गया है, एक दिया है और इधर जस्ट अपोजिट में क्या कर दिया गया है, उसको ओवरलैप कर दिया गया है। तो इधर भी दोस्तों आपको दो देखने को मिल रहा है, तो क्या हो जाएगा, इधर दो ओवरलैप करने को शायद मिल सकता है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या है अपना ओपिनियन ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। और कौन सा बुक आपके लिए दोस्तों बेस्ट होगा तो इसके साथ मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। लगातार मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ, हर टॉपिक को लाने की कोशिश कर रहा हूँ। एग्जाम से पहले आपका जो है दोस्तों सारे टॉपिक कंप्लीट हो जाए, मेरी ये पूरी कोशिश है, ठीक है। और मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त। Take care, all the best, जय हिंद।